Hello and welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग Buddhism पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ये, ये पार्ट वन है, क्योंकि Buddhism पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं और हर exam में आप इस पे एक या दो क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, the largest Buddhist temple in the world is located in India, Indonesia, Japan, China. सबसे बड़ा बुद्धिस्ट टेम्पल लोकेटेड है इंडोनेशिया में। Next, the earliest Buddhist literature which deal with the stories of the various births of Buddha. Buddha के जन्म से रिलेटेड स्टोरीज किस लिटरेचर में है? विनय पिटाका, सुत्त पिटाका, अभिधम्म पिटाका या फिर जाटकाज में। तो ये जो तीन पिटाकाज हैं ये बुद्धिस्ट कैनन के तीन इंपॉर्टेंट लिटरेचर्स हैं। बुद्धिस्ट कैनन यानी कि बुद्धिस्ट प्रिंसिपल रूल्स कह सकते हैं। विनय पिटाका में मोनास्टिक कोड्स दिए हुए हैं जो कि फॉलो करने होते हैं बुद्धिस्ट मंक या फिर नन्स को। सुत्त पिटाका में बुद्ध की टीचिंग दी हुई है और अभिधम्म पिटाका में बुद्धिस्ट प्रिंसिपल दिए हुए हैं। जाटकाज में बुद्ध के जन्म की स्टोरीज दी हुई है। Next, among the following who was the personal physician of Gautam Buddha? Gautam Buddha का पर्सनल फिजिशियन सुश्रुत, चरक, जीवका, नागार्जुन। नागार्जुन को हम लोग एलिमिनेट कर सकते हैं क्योंकि ये बुद्धिस्ट स्कॉलर थे, इन्होंने महायान Buddhism शुरू किया था। सुश्रुत लगभग 800 बीसी में के टाइम में थे और चरक लगभग सेकेंड सेंचुरी बीसी में थे, यानी कि ये तीनों ही ऑप्शन गलत है। आंसर होगा Jivaka. Next, the Buddha delivered his first sermon known as turning of the wheel of law या फिर कह सकते हैं धर्म चक्र परिवर्तना। बुद्ध के बहुत सारे आसन में बुद्ध के हाथ में व्हील दिखाया गया है। तो फर्स्ट सरमन कहाँ दिया था उन्होंने? ऑप्शन दिया हुआ है सांची, सारनाथ, श्रावस्ती, बोधगया। फर्स्ट सरमन उन्होंने सारनाथ में दिया था। कैसे याद रख सकते हैं? तो ये जो turning of the wheel of law है, इसी में बुद्ध के सारे टीचिंग्स का सार है, जो बताता है बुद्ध के जो फोर नोबल ट्रूथ्स हैं कि संसार में दुख है, दुख का कारण है, कारण का निवारण है, है ना। तो चा, चार नोबल ट्रूथ्स इसी व्हील में दर्शाए जाते हैं और जो एट फोल्ड पाथ बुद्ध बोलते हैं फॉलो करने के लिए, वो भी इसी व्हील पे डिपेंडेंट है। तो सारा सार जो है इस व्हील में है, तो सार से Sarnath. Next, in Buddhism what does Patimokkha stand for? A description of Mahayana, a description of Hinayana, the rules of the Sangha, the questions of King Mahendra. Answer है rules of the Sangha. Mahayana और हीनयान डिफरेंट वर्जन है Buddhism के ही। Patimokkha rules for stand for the rules of the Sangha. अगला क्वेश्चन है, where is Lumbini the birth place of Gautam Buddha located? Lumbini कहाँ है? नेपाल, बिहार, भूटान, सिक्किम। ये है नेपाल में। Who among the following was contemporary of Gautam Buddha? Options में दिया हुआ है नागार्जुन, कनिष्क, कौटिल्य, महावीर। नागार्जुन स्कॉलर थे और ये सतवाना रूल के टाइम में लगभग थे, गौतमी पुत्र सतकर्णी जो थे उनके रूल के टाइम में थे। कनिष्क भी किंग थे जिन्होंने फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल किया था। कौटिल्य हमें पता है काफी बात के स्कॉलर हैं, इनको चाणक्य भी हम लोग जानते हैं और विष्णुगुप्त भी इनका नाम था। किसके टाइम में थे ये? मौर्य एम्पायर के टाइम में। तो कौटिल्य तो बिल्कुल ही नहीं होगा।
महावीर जैन और बुद्ध जो थे, ये लोग दोनों ही एक दूसरे के कंटेम्प्रेरी थे। गौतम बुद्ध का हमें पता है जन्म 563 बीसीई के अराउंड, महावीर जी का भी जन्म लगभग सिक्स सेंचुरी बीसीई के अराउंड दौरान था, तो ये दोनों कंटेम्प्रेरी थे। अगला क्वेश्चन है, where did Buddha attain parinirvana. ध्यान दीजिएगा, वर्ड है परिनिर्वाणा। निर्वाणा का मतलब होता है इनलाइटनमेंट, तो ये इनलाइटनमेंट नहीं पूछ रहा है, ये पूछ रहा है परिनिर्वाणा, यानी कि फाइनल इनलाइटनमेंट जिसको कहते हैं, जिसमें बुद्ध ने अपने पार्थिव शरीर का त्याग किया था। तो ये परिनिर्वाण कहाँ हुआ था उनको? निर्वाणा उनको मिला था बोध गया में, एनलाइटनमेंट, और अंतिम सांस उन्होंने कहाँ ली थी? वो कुशीनगर में। आंसर है बी, कुशीनगर। अगला क्वेश्चन है, the monk who influenced Ashoka to embrace Buddhism was. हमें पता है कि अशोक Buddhism में कन्वर्ट हो गए थे अपने अंत समय में। ऑप्शंस में दिया हुआ है विष्णुगुप्त, उपगुप्त, ब्रह्मगुप्त, बृहद्रथ। आंसर है इसका उपगुप्त। फाइनल क्वेश्चन है, mention the place where Buddha attained enlightenment. अभी हमने जाना परिनिर्वाण के बारे में। निर्वाण कहाँ हुआ था? तो वो हुआ था बोध गया में। सारनाथ में उन्होंने अपना फर्स्ट सरमन दिया था, यानी कि चार जगह है जहाँ जो कि इम्पोर्टेंट है बुद्ध के लाइफ में, सारनाथ, बोध गया, कुशीनगर और लुम्बिनी। लुम्बिनी में जन्म हुआ था उनका, बोध गया में एनलाइटनमेंट हुआ था, सारनाथ में फर्स्ट सरमन दिया था और कुशीनगर में अपना देह त्याग, त्यागा था, परिनिर्वाण हुआ था। ऐसे ही और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो कि पिछले एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल, और वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कर दें। Thanks for watching, have a nice day.